हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम सीखेंगे, याद करेंगे ट्रिक की मदद से जितने भी एनिमल्स हैं, जानवर्स हैं, उनके scientific names को कैसे याद रखा जाए। और एसएससी एग्जाम हो, रेलवे एग्जाम हो या कोई और अदर एग्जाम, यहाँ तक कि राजस्थान में अभी जो I N J N के एग्जाम हुए थे स्टार्टिंग 2017 में जनवरी में, वहाँ पे भी इसमें से क्वेश्चन आया था। तो इसकी कितनी इंपॉर्टेंस है एग्जाम में आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है। पर प्रॉब्लम क्या होती थी कि ये याद नहीं होते थे, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद अब ये दिक्कत भी खत्म हो जाएगी। और इस वीडियो के लास्ट में हमने एक क्वेश्चन आंसर टेस्ट भी इंक्लूड किया है, वहाँ आप देखिएगा कि इस ट्रिक से जो आपने ये याद किए हैं वो क्वेश्चन बन भी रहे हैं या नहीं बन रहे हैं। तो चलिए बिना इंतजार करवाए आपको शुरू करते हैं।
Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
तो फ्रेंड, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि कोई भी जानवर है तो उसका नाम हिंदी में भी बोलूंगा और इंग्लिश में भी। जैसे कि ये जानवर ले लेते हैं, इंग्लिश में बोलूंगा डॉग और हिंदी में बोलूंगा क्या, कुत्ता। लेकिन जब बात करते हैं इनके scientific name की, तो उसका कोई हिंदी नाम या इंग्लिश नाम नहीं होता, उसका एक ही नाम होता है जो भी है, ठीक है। चाहे यहाँ बोलो चाहे कहीं किसी और देश में जाकर के बोलो, इसको इसी नाम से बोला जाएगा। यही बात होती है इसके scientific name की। तो इसका कोई हिंदी नाम नहीं है, तो आप ऐसा नहीं कहेंगे इसको हिंदी में भी लिखिए। सिर्फ इसी को मैं हिंदी में लिख देता हूँ ओनली कि हमारा प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा सही हो जाए, ठीक है। बात तो आपको याद तो यही करना पड़ेगा। चलो देखते हैं डॉग का scientific name क्या होता है, कैनिस फैमिलियरिस। इसको याद कैसे रखना है, देखो बहुत सिंपल है। जो डॉग होते हैं वो हमारे घरों में रहते हैं, हमारे साथ रहते हैं, ठीक है। तो हमारे एक फैमिली का हिस्सा बन जाते हैं ये, ठीक है। तो डॉग फैमिली का हिस्सा है, ठीक है। या फिर ऐसे याद कर लो, आपके पास एक कुत्ता है, ये देखो कार में घूम रहा है, आप इसके साथ खेल रहे हैं, इसका नाम क्या है, कुछ ना कुछ तो नाम रखोगे, टॉमी, पब्बी जो भी है, तो इसका नाम रख दो अब कैन, ठीक है। तो आप दूसरों से क्या कहोगे कि कैन इज फेमिलियर, जो कैन है वो फेमिलियर है। आप कहीं भी जाते हो तो पूछते हो ना ये काटेगा तो नहीं, अरे नहीं काटेगा यार, कैन इज फेमिलियर है, ठीक है। कैन फेमिलियर है, ये नहीं काटेगा। तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा आपके कुत्ते का नाम है क्या, कैन, और वो कैसा है, फेमिलियर है। तो डॉग कैनिस फैमिलियरिस, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला जो जानवर है वो है बफेलो, यानी कि भैंस, ठीक है। अब इसका scientific name क्या होता है, बुबालुस बुबालिस। अब देखो जो भैंस होती है, आपने कभी भी देखा होगा गांव वगैरह कहीं गए हों तो मड में या कीचड़ में ये पड़ी रहती है। जब ये कीचड़ से बाहर आएगी तो इसमें से तो खुशबू तो आएगी नहीं, नहीं आएगी ना, इसमें से क्या आएगी, बदबू आएगी, जिसे क्या बोलते हैं, बू। जैसे भैंस कीचड़ में से निकल के आई तो आप क्या कहते हो, अरे इसमें से तो बू आ रही है, बू, ठीक है। तो यहीं से हम इसका ट्रिक देख लेंगे। बफेलो यानी कि भैंस से आपको याद आएगा कि कीचड़ में बैठी रहती है, ये फोटो माइंड में छाप लो, तो इसमें से क्या आएगी, बू आएगी, बू। तो आप scientific name क्या हो जाएगा, बू आएगी, बू, यानी कि बुबालुस बुबालिस, ठीक है। ये ऑप्शन में हम देखेंगे बू आएगी, बू। जो मैं ट्रिक बता रहा हूँ वो देखोगे आप सही आंसर लगा दोगे। हम लास्ट में एक टेस्ट लगाएंगे, उसमें मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, पाँच सेकंड आपको दूंगा और उससे पहले ही आप आंसर बता देंगे, देखिएगा, ठीक है। तो भैंस में से क्या आती है, बू, क्योंकि वो कीचड़ में पड़ी रहती है, तो बू से बुबालुस बुबालिस, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं।
अगला जो है वो है कैट। कैट यानी कि बिल्ली। आपको पता है कैट जो है वो डोमेस्टिक एनिमल है, यानी कि घरों में पाई जाती है और उसके अलावा ये कुछ ना कुछ फील कराती है। भाई कैट को ज़्यादातर कौन पालते हैं आपको पता है, विदेशी लोग, फॉरेनर्स लोग। ये उनको चाटती रहती है, वो उनके पलंग पे सो जाती है, उनके साथ सो जाती है, उनके साथ खेलते हैं वो, तो उनको अच्छा फील कराती है। कैसा फील कराती है अंग्रेजों को ये कैट? अच्छा फील कराती है। वहीं अगर बात कर लें हम भारतीयों की, तो वो बिल्कुल उल्टा होते हैं। आप यहाँ से जा रहे हो, आपके सामने से बिल्ली रास्ता काट गई तो आपको ये बुरा फील कराएगी, अरे यार बिल्ली रास्ता काट गई, अब हो सकता है कुछ बुरा हो जाए मेरे साथ, ठीक है। तो कुछ ना कुछ फील कराती है, तो उनको अच्छा फील करा रही है, भारतीयों को कुछ बुरा फील करा रही है, यानी कि इसका काम क्या है, फील कराना। और ये डोमेस्टिक तो है ही सही, डोमेस्टिक एनिमल है, ठीक है। तो कैट से आपको याद रहेगा फेलिस डोमेस्टिका, फील कराती है और डोमेस्टिक एनिमल है, ठीक है। अगला देखते हैं। अगला है काउ। काउ यानी कि गाय। और आप लोगों ने बचपन में जब स्कूल लाइफ में हम थे तो आप लोगों ने भी शायद ऐसे बोला होगा, एक लाइन बोलते थे हम लोग बहुत, आ, क्या बोलते थे, हाँ, काउ हमारी माता है, हमको कुछ नहीं आता है। और उसी वक्त आपका दोस्त टोन मारते हुए कहता था कि बैल हमारा बाप है, नंबर देना पाप है, ठीक है। तो इस तरह से उसी से हम याद करेंगे कि काउ यानी कि गाय माता, ऐसे बोलते हैं ना हम भारतीय, क्या बोलते हैं, गाय माता, माता यानी कि माँ, और जो माँ होती है वो क्या होती है, घर की बॉस होती है, ठीक है, बॉस होती है माँ। अब कोई कहेंगे नहीं हमारे घर में तो पापा बॉस हैं, अरे होंगे भाई, लेकिन घर का एक हिस्सा तो ऐसा है जहाँ पे तो माँ ही बॉस होती है, किचन वाला हिस्सा वहाँ तो माँ की चलती है ना। अब वो बात अलग है कभी भी वो अपने पसंद का नहीं बनाती, आपके पसंद का ही बनाती है, तभी तो वो माँ है, ठीक है। तो अब ऐसे याद रखेंगे काव यानी कि बॉस, टॉरस इंडिकस इसका नाम होता है। तो काव यानी कि गाय माता, माता यानी कि बॉस, कहाँ पे मानते हैं गाय को बॉस यानी कि माता, भारत में। तो इससे इंडिकस से यानी कि इंडिया, इंडिया की बॉस हम किसको मानते हैं, गाय माता को। तो इससे याद रह जाएगा, ऑप्शन से हम लगा देंगे बॉस टॉरस इंडिकस, यानी कि इंडिया की बॉस है काउ माता। अगला देखते हैं। अब जो कहते हैं कि नहीं हमारे घर में तो पापा बॉस है, उनके लिए जो बैल होता है आप कह रहे हो कि वो भी बॉस है, हाँ बिल्कुल प्राइम लेवल पे, प्रीमी से हम क्या कह देंगे, प्राइम लेवल पे हम मान सकते हैं पापा को बॉस। एक तो ये तरीका हो गया, और दूसरा तरीका क्या होता है, आपने बैल का देखा होगा, ये साइन शेयर मार्केट वगैरह में हम यूज़ करते हैं। अब शेयर मार्केट में कौन पैसा लगाता है, कोई बेवकूफ़ इंसान तो लगाएगा नहीं, वहाँ तो बुद्धिमान इंसान ही लगा सकते हैं पैसा। तो जीनियस जो लोग होते हैं वही शेयर मार्केट में जाते हैं। तो बैल से आपको याद आएगा ये साइन जो कि शेयर मार्केट में यूज़ होता है, और शेयर मार्केट में कौन होते हैं, सारे जीनियस इंसान होते हैं। तो इस तरह से भी आप याद रख सकते हो। दो तरीके हो गए आपके पास, बैल का साइंटिफिक नाम बॉस, प्रीमिजीनियस टॉरस को याद रखने के। चलिए अगला देखते हैं क्या है। अगला है क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल यानी कि मगरमच्छ। और देखिए इसका नाम याद रखना तो बहुत ही आसान है। इसका जो scientific name है वो होता है क्रोकोडाइलिनई, और इसमें ही इसका नाम आ रहा है। अब मगरमच्छ को आपको बस ये बताना होगा, मैं हिंदी मीडियम वालों को सिर्फ यहीं पे इसलिए बता रहा हूँ कि जो क्रोकोडाइल होता है उसको मगरमच्छ कहते हैं, और ये आपको पता भी होगा। तो आपके अगर हिंदी में आए कि मगरमच्छ का scientific name क्या होगा, तो मगरमच्छ को याद करना क्रोकोडाइल कहते हैं, और क्रोकोडाइल ही आपको scientific name में दिखेगा, क्रोकोडाइल नहीं, ठीक है, क्रोकोडाइल नहीं, इसकी मेन नाम हो गया तो बहुत सिंपल है, इसमें कोई ट्रिक नहीं चाहिए। चलिए आगे बात करते हैं।
अगला है चैमिलियंस, कैमिलियंस, और कैमिलियंस मतलब क्या होता है? गिरगिट। तो गिरगिट, कैमिलियंस, ठीक है। बस आपको हिंदी मीडियम वालों को ये याद रखना है कि गिरगिट को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कैमिलियंस। इंग्लिश मीडियम वालों को तो सब पता है, ठीक है। और इसका scientific name भी बहुत आसान है। देखो ये जो इसका नाम है इसी में कैमिलियंस छुपा हुआ है, scientific name में ही कैमिलियंस। और पीछे वाले को देख लो, आइडिया, ठीक है, एक आइडिया जो बदल दे आपकी दुनिया, जैसे कि ये रंग बदल रहा है, ठीक है। तो कैमिलियंस, कैमिलियंस, इसमें भी इसका नाम छुपा हुआ है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है टाइगर। अब मैं यहाँ पे आपको तीन जानवर के नाम बताऊंगा, एनिमल के नाम। टाइगर हो गया, लियोपार्ड हो गया और लायन हो गया। ये तीनों एक ही फैमिली से हैं। जैसे कि आपका भाई हो गया, आप हो गए, आपकी सिस्टर हो गई, तीनों एक ही फैमिली से हैं, तो पीछे आपके सरनेम एक ही आएगा। उसी तरह से टाइगर, लियोपार्ड या फिर उसे पैंथर भी कह दो, और एक लायन, तीनों सेम फैमिली से हैं, तो इनका एक नाम तो कॉमन चलेगा। आगे वाला क्या रहेगा? पैंथेरा, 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 पीछे में ही चेंजेस आएंगे। तो टाइगर में जो पीछे आता है वो क्या आता है? टाइग्रेस, और पीछे आपको क्या दिखेगा इसमें? टाइगर। तो ऑब्वियसली बात है ये किसका नाम होना चाहिए? टाइगर का, जिसे क्या कहते हैं? बाघ। चलिए अगला देखते हैं, इसलिए मैंने तीनों एक साथ रखे हैं। देखो लियोपार्ड बोल दूं या पैंथर बोल दूं, क्या कहते हैं हिंदी में उसे? तेंदुआ, ठीक है। अब हमने कहा ये तीनों एक ही फैमिली से हैं, तो आगे क्या नाम होगा? पैंथेरा। पीछे वाले नाम में देखेंगे तो पार्डस इसमें आ रहा है। अब पार, पार आपको देखना है, पार, ठीक है। तो पार आपको लियोपार्ड आ जाएगा तब भी उसमें पार दिख रहा है, चाहे पैंथर आ जाएगा तो उसमें पार दिख रहा है। देखो आगे के दो लेटर, पीछे का एक लेटर क्या बन रहा है? पार। तो इससे याद रखना पार्डस, पार्डस, पार्डस कौन? लियोपार्ड या पैंथर, ठीक है। तो ये भी याद हो गया। अगला देखते हैं। अगला तीसरा मैंने बताया था एक और फैमिली का मेंबर है, वो कौन है? लायन, जिसे क्या कहते हैं? शेर या सिंह। देखो इसका सबसे अच्छा सा है, हमने कहा था आगे का नाम तो कॉमन ही रहेगा, पैंथीरिया। आपकी राशि होती है, जिनके नाम एम से स्टार्ट होते हैं मेरी तरह, उनकी राशि क्या होती है? सिंह। और इंग्लिश में क्या बोलते हैं उसको? लियो राशि को, ठीक है। तो ये तो बहुत आसान से याद हो जाएगा हमें, ठीक है। लायन को क्या बोलते हैं? सिंह, और सिंह राशि को यानी कि लियो बोलते हैं, तो पैंथेरा लियो। चलिए अगला देखते हैं। अगला है हाउस फ्लाई यानी कि मक्खी। हम्म, ऐसे करती है मक्खी, ठीक है। तो मक्खी आपने देखा होगा कभी क-, इतनी चैटू होती है मक्खी, कभी कभी तो चिपक ही जाती है, परेशान इतनी करती है। अगर आप खुश भी होंगे ना तो मक्खी इतनी परेशान करेगी कि आपके चेहरे की सारी मुस्कान गायब हो जाएगी। कभी भी आप देखना फ्यूचर में अगर कभी आपको मक्खी परेशान करे तो क्या आपके चेहरे पे मुस्कान रहेगी कि एकदम सीरियस हो जाओगे कि इसको मैं कैसे मारूं, अब तो मरी है, अब एक बार आजा मेरे सामने, अब तो तेरे को मार दूंगा मैं, तो आपकी मुस्कान गायब हो जाती है, ठीक है। तो कौन गायब कर देती है आपकी मुस्कान? मक्खी। और वो खुद आपको परेशान करके खुद के चेहरे पे मुस्कान ले आती है कि अरे देखो मैं छोटी सी मक्खी, मैंने इतने बड़े जानवर को, मतलब इतने बड़े इंसान को मैंने क्या परेशान कर दिया, तो उसके चेहरे पे एक मुस्कान आ जाती है, ठीक है। तो इस तरह से याद रखना, मक्खी आपको परेशान करती है, आपके चेहरे की मुस्कान गायब कर देती है और उसके चेहरे पे मुस्कान आ जाती है, ठीक है। और ये डोमेस्टिक तो है ही सही, घरों में पाई जाती है इसलिए डोमेस्टिक है। तो अब आपको याद रहेगा ज़िंदगी भर, हाउस फ्लाई मक्खी से याद रहेगा। जब भी अब देखो मक्खी तो ऐसी चीज़ है कि आपको रोज़ सामना हो ही जाता है, ठीक है। तो आपको परेशान करती है तो मुस्कान गायब, उसके चेहरे पे मुस्कान आ गई, और डोमेस्टिका है तो मुस्का डोमेस्टिका, ठीक है, is scientific name of मक्खी यानी कि हाउस फ्लाई। अगला देखते हैं, अगला है आपका क्या, फ्रॉग। फ्रॉग यानी कि मेंढक। इसका जो scientific name है राना टिग राना। देखो जो आपका फ्रॉग होता है उस आवाज़ कैसे करता है वो, वैसे तो टर टर करता है, लेकिन अगर मैं बात करूं तो ध्यान से देखोगे तो ये ऐसे आवाज़ करता है, रा ना रा ना रा ना रा ना, ठीक है, ऐसी कुछ आवाज़ आती है, ठीक है। तो इस तरह से याद रखना, फ्रॉग का क्या नाम है, राना टिगराना। और देखो राना राना दो बार आ रहा है, रा ना रा ना, ठीक है। तो मेंढक कैसे करता है, राना राना करता है, तो राना टिगराना। और जो बैंक वाले हैं, एस्पिरेंट हैं, उनके लिए बता दूं, कल भी मैंने जब अपन ने करंट अफेयर्स का सेशन पढ़ा था, मैंने आपको बताया था जो आपके यस बैंक के सीईओ हैं उनका नाम भी क्या है, रा ना रा ना, राणा कपूर है। तो बस ये scientific name राना और आपके यस बैंक के सीईओ भी राना, तो ऐसे याद कर लो, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला है बियर यानी कि क्या होता है, भालू, ठीक है। अब इसका scientific name होता है उर्सीडेई कार्निडेई, ठीक है, उर्सी उर्सीडेई कार्निडेई। अब इसको याद कैसे करना है, देखो बियर मतलब भालू, और एक बियर दूसरी होती है जिसे हम क्या कहते हैं, शराब, दारू, ठीक है। और हम जानते भी हैं अगर किसी ने शराब पी हुई है तो उसको कार नहीं चलानी चाहिए, क्योंकि कार चलाएगा तो उसकी बाद में ऐसी हालत हो जाएगी, ठीक है। तो बियर किसी ने, इसको उसी से समझेंगे हम, बियर मतलब भालू होता है और बियर मतलब हम शराब भी कहते हैं, वो स्पेलिंग अलग होती है लेकिन बोलने में तो सेम ही आ रहा है, बियर बियर, ठीक है। तो शराब पी है किसी ने तो आप उसको अपनी कार दोगे क्या, कार नहीं दोगे, कार नहीं दोगे या कार नहीं चला सकते बियर पी के, ये याद कर लो, कार नहीं दोगे। मान लो मैंने पी है बियर, मैं आपसे आपकी कार की चाबी मांगता हूँ तो आप मुझे अपनी कार नहीं दोगे, कार नहीं दोगे। बस अब आपको याद रहेगा कि बियर मतलब बेवड़ा, ठीक है, यानी कि अल्कोहलिक, और आप उसको कार नहीं दोगे। तो इस तरह से हमें याद हो जाएगा बियर का उर्सीडेई कार्निडेई। हम देखेंगे, क्वेश्चन लगाएंगे तब आप देखिएगा कि आप इसको सॉल्व कर पा रहे हैं। चलिए अगला देखते हैं। देखिए अगला जो है वो है क्रॉ। क्रॉ यानी कि क्या होता है, कौवा।
ठीक है, तो ये जो कौवा है, अब आप इसमें एक कहानी अपन एज्यूम करते हैं। आपके पास एक गाड़ी है, कौन सी गाड़ी है? एक सस्ती सुंदर टिकाऊ गाड़ी ले रहा हूँ जो सब जगह मिलेगी, स्प्लेंडर। ठीक है, आप लोगों के पास भी होगी, हो सकता है अड़ोसी पड़ोसी में हो स्प्लेंडर। तो कौवा क्या करता है, उस स्प्लेंडर पे बीट कर देता है। कौवों की आदत बड़ी ख़राब होती है, आप पे नहीं करा है तो आपकी स्प्लेंडर पे उसने क्या कर दी, बीट। ठीक है, बीट वो कर देता है। तो बस यही हमारी ट्रिक है। तो क्रो जब भी आएगा, बस आपको एक कहानी याद आनी चाहिए, आपके पास एक स्प्लेंडर गाड़ी है, हो ना हो, अब याद रखना है आपके पास एक स्प्लेंडर गाड़ी है और उस पर कौवा क्या कर गया, बीट कर गया। तो कौवा से याद आएगा, जब भी कौवे का scientific name पूछा जाएगा, कौवे से याद आएगा आपको मनीष सर की कहानी कि कौवे ने आपकी गाड़ी के ऊपर क्या कर दिया, बीट कर दिया। और कौन सी गाड़ी है आपके पास, स्प्लेंडर वाली। ठीक है, तो इसी से हम याद रख लेंगे कि कौवा और ये स्प्लेंडर। तो इसका scientific name एक्चुअल में है क्या, कॉर्वस स्प्लेंडेंस। तो स्प्लेंडेंस से स्प्लेंडर, और स्प्लेंडर पे बीट किसने करी थी, कौवे ने। ठीक है, एक तो ये ट्रिक हो गई। और दूसरी ट्रिक देखो ये बनती है, इसका जो आगे का नाम है कॉर्वस, अगर मैं ओ की जगह आर और आर की जगह ओ यानी कि इंटरचेंज कर दूं तो क्या बन जाएगा, C R O V, crow crow crow. तो देखो ये भी बन रहा है। तो दो ट्रिक हो गई, आप कैसे भी याद करें आपको याद हो चुका है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है आंट। आंट यानी कि चींटी। अब आपको ये तो पता ही होगा, नहीं पता है तो आप ध्यान रख लेना, साइंस में बायो में आपने पढ़ा होगा कि जो चींटी जब डंक मारती है तो उसमें आपको जलन हो जाती है, और उसके अंदर कौन सा एसिड होता है, तो फॉर्मिक एसिड होता है। बस यही इसकी ट्रिक है। चींटी के अंदर कौन सा एसिड पाया जाता है, फॉर्मिक एसिड पाया जाता है। ये तो बायो का एक बचपन में भी हमने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो आप ध्यान रखना। ठीक है, तो चींटी के अंदर फॉर्मिक एसिड है और यही हमें इसकी ट्रिक देता है। इसका जो scientific name बनेगा वो बनेगा हाइमेनोपेट्रस फॉर्मिसिडेई, फॉर्मिसिडेई। तो फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक एसिड, ठीक है, तो फॉर्मिक एसिड यानी कि चींटी का, बस इतना सा ध्यान रखना। चींटी का scientific name पूछा जाएगा तो आपको पता होना चाहिए कि चींटी में कौन सा एसिड होता है, एसिड होता है फॉर्मिक एसिड। तो फॉर्मिक एसिड आप ऑप्शन में ढूंढना और आपको मिल जाएगा ये वाला ऑप्शन। चलिए अगला देखते हैं। अगला है बैटमैन। बैटमैन यानी कि बैट, तो बैट से बैटमैन, वो हीरो याद आ गया होगा आपको, बचपन में हम देखते थे, खेलते थे। ठीक है, तो चमकादड़ होता है इसका मतलब। अब बैटमैन भाई बचपन में हम ज़्यादातर दो तीन चीज़ों पे ज़्यादा मरते थे, या तो भारतीय शक्तिमान हीरो हमारा, या स्पाइडरमैन, या फिर बैटमैन, ले दे के यहीं घूम पे आते थे। तो बैटमैन क्या है हमारा, हीरो है। तो बस यही हमारी ट्रिक है। देखो बचपन की चीज़ें बहुत सी हमारी हेल्प कर रही है आज। तो हीरो, तो बैट का जो scientific name होता है ये होता है चिरोपेट्रा, चिरोपेट्रा पटेरा, चिरोपेटेरा। ठीक है, थोड़ा प्रोनाउंसिएशन मिस्टेक हो जाए तो माफ़ करना। ठीक है, चिरोपेटेरा। बस हमें तो याद करना है कि बैट का, अब जब भी बैट से आपसे पूछा जाएगा कि बैट का scientific name क्या होगा, यानी कि चमगादड़ का scientific name, चमगादड़ को क्या कहते हैं, बैट। बैट का क्या होगा, बैट हमारा क्या है, बैटमैन हीरो है। तो आप देखना ऑप्शन में हीरो के नजर आएगा इस तरह का हीरो। ठीक है, तो आप लगा देंगे ऑप्शन में। चलिए अगला देखते हैं।
अगला है एलिफेंट। एलिफेंट का देखो scientific name क्या होता है, प्रोबोसिडेई, प्रोबोसिडेई एलिफेंटिडा, ठीक है। तो एलिफेंटी इसमें नाम आ गया तो बहुत ही सिंपल है, इसमें तो कोई याद रखने की जरूरत ही नहीं है, सीधा सा आइडिया लगाओ एलिफेंटिडा। देखो यहाँ पे भी आइडिया आ रहा है और यहाँ पे भी आइडिया आ रहा है, ये है एलिफेंटिडा, ठीक है। तो एलिफेंटिडा एलिफेंट। चलिए अगला देखते हैं, डॉल्फिन। अगला जो है डॉल्फिन है, और डॉल्फिन भी बहुत आसान है, इसका scientific name देखो डॉल्फिनिडेई डॉल्फिस, डेल्फिस, डेल्फिनिडेई डेल्फिस। तो डेल्फिन डेल्फिस डेल्फिन डेल्फिस, ये खुद ही अपना नाम बता रही है, कोई याद करने की हमें जरूरत ही नहीं है, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला है रैबिट। देखो कितना प्यारा सा क्यूट सा व्हाइट कलर का रैबिट है, ठीक है। अब जो आपने ज़्यादातर रैबिट देखे होंगे ये इसी तरह के व्हाइट कलर के आपने देखे होंगे, ठीक है। तो व्हाइट याद रखना, ये इमेज छाप लो, नहीं भी देखे हो तो अब ये व्हाइट कलर का आपको रैबिट क्यूट सा याद आना चाहिए, ठीक है। तो और व्हाइट क्या होती है, आपकी जो स्नो होती है, आपकी जो बर्फ़ होती है वो भी तो व्हाइट कलर की होती है, ठीक है। और वो बर्फ़ कैसी रहती है, ठंडी रहती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, कूल, इट्स सो कूल, ठीक है। तो बस यही हमारी ट्रिक है। रैबिट से याद आना चाहिए आपको ये वाइट, और वाइट मतलब बर्फ़, और बर्फ़ कैसी, कूल। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा कूल, इसके ऑप्शन में हम देखेंगे तो रैबिट से पूछा जाएगा रैबिट का scientific name, और रैबिट से याद आएगा आपको वाइट, वाइट मतलब बर्फ, बर्फ मतलब कूल। तो आप कूल ढूंढना ऑप्शन में आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। तो क्या बोलते हैं, ऑरिक्टोलेगस कुनिकुलस। तो कूल चाहे हिंदी में आ जाए चाहे इंग्लिश में आ जाए, कूल कूल। चलिए कूल। चलिए अगला देखते हैं क्या है। अगला है हमारा जिराफ। देखो ये भी बहुत सिंपल है, ये तो खुद ही बेचारा इतना सीधा है कि अपना नाम ही बता रहा है तो साइंटिफिक में, जिराफा हॉरिडस, ठीक है। तो जिराफ आपको मिल ही जाएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपके दिमाग की घंटी बज जाएगी। चलिए फ्रेंड्स, तो अब हम क्वेश्चन लगा लेते हैं फटाफट से और देखते हैं कि जिस ट्रिक से हमने इसे याद करा है उस ट्रिक से हम क्वेश्चन लगा भी पा रहे हैं या नहीं लगा पा रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है डॉग का, आपको बताना है, मैं तीन सेकंड आपको दूंगा फिर मैं आंसर बता दूंगा। तो डॉग से याद आ गया होगा, डॉग का नाम था कैन और कैन फेमिलियर है, तो आंसर क्या होगा, पहला वाला ए। आंसर है। दूसरा है बफेलो, बफेलो यानी कि भैंस, तो भैंस का scientific name क्या होगा, तो भैंस पानी में थी, कीचड़ में थी, उससे क्या आ रही थी, बू, बू आती है बू, तो आंसर क्या होगा, डी वाला, बुबालुस बुबालिस। अगला देखिए क्या होगा, कैट, कैट का scientific name बताना है। तो कैट एक डोमेस्टिक होती है और ये कुछ ना कुछ फील कराती है, अच्छा फील कराती है, बुरा फील कराती है, यानी कि फील कराती है, तो फेलिस डोमेस्टिका आंसर होगा इसका। काउ का scientific name हमने क्या कहा था, काउ हमारी माता है, यानी कि हमारे इंडिया की, तो इंडिया से तो इंडिकस बन जाएगा, फोर्थ वाला सी वाला, ठीक है। और बॉस है ये, तो बॉस, बॉस टॉरस इंडिकस, आंसर होगा सी वाला। अगला देखिए, अगला है बुल, यानी कि बैल का scientific name बताना है, तो बताओ। तो क्या देखा था, दो ट्रिक देखी थी, एक तो ये बॉस होता ही है, ठीक है, प्राइमरी लेवल पे, प्राइम लेवल पे इसे बॉस माना जाता है, और दूसरा शेयर मार्केट में बुल का साइन देखा था, वहाँ पे सारे जीनियस लोग होते हैं, तो ये लो आंसर आ गया बॉस प्राइम लेवल पे, और दूसरा क्या था, जीनियस, तो जीनियस टारस इसका नाम हो गया। क्रोकोडाइल, ठीक है, यानी कि मगरमच्छ, तो इसका नाम तो इसी के नाम में दिख जाएगा हमें, तो आंसर होगा डी वाला, क्रोकोडाइल लिनी, क्रोकोडाइल लिनी, इसका आंसर होगा डी वाला। अगला देखिए, कैमिलियंस, कैमिलियंस, कैमिलियंस यानी कि गिरगिट, रंग बदलने वाला गिरगिट, कैमिलियंस, इसका scientific name क्या होगा, उसी में इसका नाम होगा, यानी कि कैमिलियनिडेई, कैमिलियनिडेई, ठीक है, तो आंसर होगा डी वाला। अगला देखिए टाइगर, तो हमने बात करी थी यहाँ पे तीन जानवर की, टाइगर, लियोपार्ड या फिर पैंथर या फिर लायन, तीनों सेम जाति के हैं, तो आगे तो पैंथेरा होगा ही सही, तो पीछे वाले से हमें पहचानना होगा, तो टाइगर में तो पीछे टाइगर आ ही रहा था, तो आंसर होगा सी वाला, टाइग्रेस, ठीक है, तो आंसर होगा सी वाला, टाइग्रेस। अगला देखिए लियोपार्ड, लियोपार्ड यानी कि तेंदुआ, ठीक है, तो पार, पार देखो पार आ रहा है, ठीक है, तो पार से ही देखो आगे ढूंढो, आगे तो पैंथेरा मिलेगा, तो पार देखो ये रहा पार, तो पार्डस, भाई पैंथेरा से आपको तीन ही मिलेंगे, लियो, टाइग्रिस और पार्डस। तो लियो तो सिंह, जो अगला देखेंगे हम, लायन का scientific name क्या होता है, अब तो पता ही लग गया होगा, आगे तो पैंथेरा आएगा ही सही। लियो को क्या कहते हैं, सिंह, सिंह राशि यानी कि लियो, आंसर होगा सी वाला, ठीक है। तो ये हो गया सिंह वाला, ये हो गया टाइगर वाला, और ये हो गया आपका तेंदुआ वाला, लियोपार्ड वाला। आगे देखते हैं, आगे है हाउस फ्लाई यानी कि मक्खी। तो जब भी आप मक्खी परेशान आपको करती है तो आपकी शक्ल कैसी हो जाती है, सीरियस हो जाते हो, जासूस बन जाते हो, ऐसे ढूँढने लग जाते हो, अब मक्खी मेरे सामने आ, तेरे को मारूँगा मैं। तो आपकी मुस्कान छीन ली उसने और उसके चेहरे पे मुस्कान आ गई कि इतने बड़े इंसान को उसने हरा दिया। तो मुस्कान, तो ये रहा मुस्कान, और डोमेस्टिक है, घर में पाई जाती है, तो मुस्कान डोमेस्टिका, आंसर होगा सी, डी वाला। फ्रॉग, रा ना रा ना रा ना, ठीक है, याद आ गया, राणा टिगराना, बैंक वालों के लिए उनके यस बैंक के सीईओ का नाम भी है ये राणा कुमार। चलिए अगला देखिए, राणा कुमार आ गया, क्या है, बियर, बियर यानी कि भालू, और वो दूसरी बियर, मैं बियर पी के आऊँगा, आपकी कार मांगूँगा तो आपके कार नहीं दोगे मुझे, तो कार नहीं दो मत दो, तो ये कार नहीं दोगे, तो कार नहीं दे, कार नहीं दे, कार नहीं दे, क्योंकि ये बियर पी के आया है, ठोक देगा कार को, ठीक है, तो उरी डे कार नहीं डे, आंसर होगा डी वाला। क्रो, अगला वाला है क्या, क्रो का scientific name क्या होगा बताइए। तो क्रो का याद आ गया होगा scientific name क्या है, आपकी गाड़ी पे बीट कर दी थी इस कौवे ने, तो आंसर क्या होगा, स्प्लेंडर गाड़ी थी, तो आंसर डी वाला होगा इसका, क्या होगा, डी वाला आंसर होगा, कॉर्वस स्प्लेंडेंस। अगला देखिए, आंट, कौन सा एसिड होता है? फॉर्मिक एसिड, तो डायरेक्ट आंसर बता देंगे हम, ये रहा वाला, ठीक है, तो ये वाला इसका आंसर होगा। अगला बैट, बैट यानी कि बैटमैन, यानी कि चमगादड़, हमारा हीरो है ये तो, ठीक है, तो हीरो देखो कहाँ आ रहा है, डी वाले में आ रहा है हीरो, ठीक है, Chiroptera, hero, H I R O hero. चलो अगला देखते हैं। एलिफेंट, देखो इतना सीधा जानवर है कि इसका नाम में ही हमें इसको ऑप्शन मिल जाएगा, तो ये रहा प्रोबोसिडेई एलिफेंटिडा, तो एलिफेंट ही आ गया, तो लगा देंगे आंसर सी वाला। डॉल्फिन, ये भी इतना सीधा है, बुद्धिमान तो क्या हो गया, सीधा है डॉल्फिन, ये अपना नाम खुद ही बता देगा। डी वाला देखो, ठीक है, डेल्फिनिडेई डेल्फिस, आंसर होगा डी वाला। अगला देखें, अगला होगा रैबिट। रैबिट कैसा आपको याद आ रहा है, कौन सा कलर का होता है रैबिट? वो प्यारा सा क्यूट सा वाइट कलर का रैबिट, और वाइट यानी कि बर्फ, बर्फ कैसी होती है? कूल, तो आंसर में कहीं ना कहीं कूल आ रहा होगा, तो कूल देखो, कूल देखो, कूल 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 देखो, ये रहा कूल, कूनी कुलस, कूल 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 कूल, बर्फ, बर्फ सफेद, सफेद रैबिट, तो इसका आंसर होगा ए वाला। जिराफ, हमने देखा था इसका नाम तो खुद ही में आ रहा था, कहीं ना कहीं जिराफ आ रहा होगा, देखो जिराफा हॉरिडस, ठीक है दोस्तों।
दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के वीडियोस लाता रहूंगा। Thanks for watching.